भारतीय क्रिकेट टीम का अज्ञातवास शुरू। जी हां, ठीक सुना आपने, अज्ञातवास। लेकिन कौन कहां जा रहा है, कौन सा खिलाड़ी कहां जाएगा, ये किसी को नहीं पता। और ये खबर पेपराजी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, जो हर वक्त कैमरा लेके एयरपोर्ट पर मौजूद रहते हैं ताकि किसी की, किसी सेलिब्रिटी की झलक दिख जाए और उसे कैमरा में कैप्चर कर लें। दरअसल अच्छी खासी जीत हुई है रांची के मैदान से। अच्छी खबर आई कि भारत ने तीन एक से बढ़त बना ली है और एक अजय बढ़त बना ली है। यानी कि अब धर्मशाला में जो मैच है वो हारे या जीते, अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भारत जीत चुका है। लेकिन इस रांची की जीत का जो नायाब तोहफा भारतीय क्रिकेट टीम को मिला है, मुझे लगता है कि हर काम करने वाला शख्स वो तोहफा चाहता है। अगर आप एम्प्लॉय हैं किसी कंपनी में तो आपको भी ये तोहफा बहुत अच्छा लगता है। जी हाँ, अगर आपको ये कहा जाए कि आपने बहुत कड़ी मेहनत की है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसलिए आपको चार पांच दिनों की छुट्टी पे भेज दिया जाएगा, तो आप कितने खुश हो जाएंगे। और यही छुट्टी का तोहफा अब भारतीय टीम को मिला है। दरअसल अब अगला मैच जो है वो सात मार्च को है धर्मशाला के मैदान में। ऐसे में अब भारतीय क्रिकेट टीम को पांच दिन की छुट्टी दे दी गई है और उन्हें ये मोहलत दी गई है कि आप अपने घर जाकर आप अपने घर वालों से मिल सकते हैं। तो ऐसे में भारतीय क्रिकेट टीम का कौन सा खिलाड़ी कहां जाएगा, कहां अपने घर वालों से मिलेगा, ये तो उन्हीं को पता होगा। लेकिन हाँ, खबर ये है कि हर कोई अपने घर पर अपने परिवार वालों के साथ ये समय बिताना चाहेगा। आप देखिए, क्योंकि सात मार्च को धर्मशाला स्टेडियम मैच है तो तीन तारीख को धर्मशाला में पूरी टीम पहुंच जाएगी और उसके बाद भारतीय क्रिकेट टीम या फिर इंग्लैंड टीम के पास पूरा चार दिन का समय होगा प्रैक्टिस के लिए। हालांकि धर्मशाला के अगर वेदर की बात करें तो एक से लेकर चार तक का स्नोफॉल का प्रिडिक्शन है, तो ऐसे में प्रैक्टिस होगी, मैच होगा कि नहीं ये अभी कहना मुश्किल है, लेकिन फिलहाल छुट्टी पर है, उनको मजा करने देते हैं। और रही बात इंग्लैंड की टीम की, तो इंग्लैंड की टीम जो है वो भी छुट्टी उनको भी दी गई है और वो चंडीगढ़ और बेंगलुरु जैसी जगहों में वो घूम सकते हैं। हम आपको बता दें कि दो मैचेस के बाद इंग्लैंड की टीम यूएई गई थी अपने घर वालों से मिलने और अब भारतीय टीम की बारी है अपने घर वालों से मिलने की। यानी कि अब भारतीय टीम जो है एक बार फिर से कह सकते हैं कि रिफ्रेश होकर वापस मैदान पर लौटेगी, क्योंकि हैदराबाद के मैच के बाद जो भारतीय क्रिकेट टीम ने जानदार वापसी की है, शानदार वापसी की है, उसके मद्देनजर ये छुट्टी, ये तोहफा तो बनता ही था। अब धर्मशाला के मैदान में भी भारतीय टीम की पूरी कोशिश होगी कि वो इस ट्रॉफी पर भी अपनी, अपना कब्जा कर ले, लेकिन इंग्लैंड भी पूरी कोशिश करेगा एक और मैच अपने नाम करने की। और भारतीय टीम की जाहिर तौर पर ये कोशिश होगी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में अपने स्थान को और मजबूत कर ले।